नमस्कार दोस्तों स्फागत है आप सभी का आपिके अपने स्योटोप चैनल इंडियन स्टोडियो में तो दोस्तों बस चन दिनों के अंदर ही आपके सामने होगा वार का धमाकेदार ट्रेलर जिसका पूरा देश बेसबरी से इंतजार कर रहा है जी हाँ दोस्तों अगले एक हपते के अंदर वार का ट्रेलर रिलीज होने वाला है और दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया था कि रितिक और टाइगर के इस फिल्म के ट्रेलर को मुंबई में एक इवेंट के दौरान लांच किया जाएगा और साथ ये इवेंट एक आक्शन पैक ट्रेलर लांच इवेंट होने वाला था वही दोस्ता हम आपको बता दे कि ये श्राज फिल्म की टीम वार के ट्रेलर लांच इवेंट की तयारिया पिछले चार महिनों से कर रही है क्योंकि दोस्तों यहां फिल्म के मेकर्स चाते थे कि वार का ये ट्रेलर लांच फिल्म के विजुल स्केल से मैच कर सके और दोस्तों फिल्म से जुड़े करीबी सोर्स ने इस बात पर खुलासा करते हुए बताया कि फिल्म के इस ट्रेलर लॉंच इवेंट में रितिक रोशन और टाइगर श्टो चौपर्स के जरीए धमाकेदार एंट्रे करने वाले थे साथ ही दोस्तों फिल्म के दोनों सितारे वार के कुछ आक्शन सीन्स और स्टंस को रेक्रियेट करने वाले थे लेकिन दोस्तों बॉर के इस ट्रेलर लॉंच इवेंट को कैंसल कर दिया गया है क्योंकि दोस्तों यह डिरेक्टर सिधार्थ आनंद का कहना था कि हम चाहे कितने भी बड़े स्टर पर इस इवेंट के प्लैनिंग कर ले वो फिल्म के यूज़ स्केल को मैच नहीं कर पाएगा वही दोस्तों यह सिधार्थ ने आगे बताया एन इवेंट फोर ए फिल्म लाइक दिस नेट सू बेट पार विट वाट वी आर प्रोमिसिंग तो ओडियंसे and it's impossible to create this spectacle from an event logistic point of view so we have decided to scrap the idea of the launch and want to leave audiences with only the visuals of the trailer यानि दोस्तों आपको इस फिल्म के ट्रेलर का कोई लाँचिंग इवेंट देखने को नहीं मिलेगा बलकि इस फिल्म के ट्रेलर को डिरेक्टली यूट्यूब पर रिलीस कर दिया जाएगा साथ ही दोस्तों यहाँ पर बताया गया कि वार का ये ट्रेलर एक दाम ब्लॉक्बस्टर बना है और इस ट्रेलर को देखने के बाद हर कोई है रांद है जाएगा तो रितिको और टाइगर के तमाम फैंस आप बताईए कि आपको ये खबर कैसे लगी और आप वार के ट्रेलर को देखने के लिए कितने एकसाइटेड है जरूर शेयर कीजिए अपनी राए कमेंट सेक्शन में और दोस्तों साथ ही साथ वीडियो ची लगे हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूले और बॉलिवड की लेटिस्ट अपडेट के लिए सब्सक्राइब कीजिए इंडियन स्टोड यूटोब चैनल को जैहिन